हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। स्टूडेंट, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा यूनिट टेन हेलो एल्केन और हेलो एरीन questionbank का संपूर्ण सोल्यूशन, Chapter-10, जो आपका चैप्टर कौन सा टेन है, ठीक है, हेलो एल्केन और हेलो एरीन। तो सभी प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को अंत तक देखना और सभी प्रश्नों का उत्तर आप लोग बखूबी से करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन स्टूडेंट यहाँ पर आप देखेंगे, पहला क्वेश्चन कि एल, तृतीयक एल्किल हैलाइड, द्वितीयक एल्किल हैलाइड एवं प्राथमिक एल्किल हैलाइड किस प्रकार से नाभिक स्नेही अभिक्रिया देती है, क्रियाविधि को समझाइए। स्टूडेंट इसमें दो क्वेश्चन हैं सेम, जैसे आपका एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापी अभिक्रिया और एक आप नीचे देखोगे द्वि अणुक नाभिक स्थापी, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, ये दो क्वेश्चन है। और जैसे यहाँ पर आपको घुमा दिया क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन और है जो कि डायरेक्ट एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया और द्वि अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया करके दिया है। तो आपको पूरा विधिवत लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लेना प्यारे भाइयों, जिसका यहाँ पर आंसर है। और यदि आप चाहें किसको सर समझा कर वीडियो बनाएं तो मैं आपको क्वेश्चन बाय क्वेश्चन वीडियो बनाकर दे सकता हूं। वैसे तो आप सर्च करेंगे कि एक अणुक नाभिक या S N one S N two अभिक्रिया में अंतर, इसे समझाइए, तो Shiv Coaching Classes डालेंगे तो सारा वीडियो उपलब्ध है। पुराने वीडियो भी आपको बराबर काम आएंगे और आप बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं, पूरा आपको मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन था जिसका यहाँ पर देखिए आंसर भी आपको मिलेगा कि तृतीयक एल्किल हैलाइड एस एन वन अभिक्रिया एवं प्राथमिक एल्किल हैलाइड एस एन टू नाभिक स्नेही अभिक्रिया देते हैं, जबकि द्वितीयक एल्किल हैलाइड एस एन वन और एस एन टू दोनों प्रकार की नाभिक स्नेही अभिक्रियाएं देती हैं। इतना क्लियर हो गया। एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया के बारे में है कि प्रथम चरण इसमें दो चरणों में होता है, एक प्रथम चरण एक दूसरा चरण, दो चरणों में होता है। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। प्रथम चरण में क्या होता है स्टूडेंट, प्रथम चरण में आर एक्स बंध का विदलन होता है, मतलब आर पॉजिटिव बन जाता है और एक्स निगेटिव। कोई भी कार्बनिक यौगिक या कोई भी यौगिक होगा उसमें दो भाग होते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, दो भाग होते हैं। तो पहले ये बंध विदलन होता है, इसके बाद नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन जो भी अभिकर्मक है आकर के है ना आर के साथ जुड़ जाते हैं। कोई भी आपके पास हो सकता है, जैसे यहाँ पर एन यू का मतलब है न्यूक्लियोफिलिक, यानी नाभिक स्नेही अभिकर्मक आकर के सीधे आर के साथ क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं, ठीक। इसके बाद आपका है द्वि अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन।
अगर आप क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो इंडिया का number one education platform Unacademy आपके लिए सुनहरा अवसर लेकर आ चुका है। आस्क ए डाउट का एक नया फीचर लॉन्च किया है जिसमें आप किसी भी प्रश्न को पूछ सकते हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के द्वारा आपको वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। साथ ही स्टूडेंट यदि आप 10 डाउट पूछते हैं तो आपको 15 दिन का फ्री सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा। यह केवल 8 अप्रैल तक के लिए वैलिड है। तो आपको डाउट कैसे पूछना है इसके लिए डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक पर जाकर के अनअकैडमी द लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लेना है।
ऐप को इंस्टॉल करने के बाद स्टूडेंट आपको अपने मोबाइल नंबर या जीमेल आईडी से इनरोल कर लेना है। इनरोल करने के बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा, जिसे नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते समय आपको एक फीचर मिलेगा आस्क ए डाउट का। यहाँ पर आस्क ए डाउट पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही स्टूडेंट आपके पास ऑप्शन आएगा टेक या पिक्चर या चूज फ्रॉम गैलरी। जैसे आप फोटो ले रखे हैं तो चूज फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने से आपके पास जो भी फोटो ले रखे हैं उस फोटो को सेलेक्ट करना है और चाहे किसी सब्जेक्ट का क्वेश्चन हो और उसे क्रॉप कर लेना है। जैसे यहाँ पर मैं मैथमेटिक्स का एक क्वेश्चन लिया और इसे क्रॉप कर रहा हूँ। क्रॉप करने के बाद इसको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद स्टूडेंट यहाँ पर आपका सब्जेक्ट पूछा जाएगा, मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। अदर सब्जेक्ट हो तो अदर सब्जेक्ट पर क्लिक करना। जैसे मैथमेटिक्स यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ मैथमेटिक्स, ठीक है। तो कुछ समय पश्चात इंडिया के बेस्ट एजुकेटर के द्वारा यहाँ पर वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करा दिया जाएगा। देखिए तो यहाँ पर आ चुका है, वीडियो सोल्यूशन पर क्लिक करेंगे। अनअकैडमी के बेस्ट एजुकेटर के द्वारा यहाँ पर सोल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दिया गया।
प्रतिस्थापन अपक्रिया द्विअणुक है। द्विअणुक में क्या होता है, यह अपक्रिया केवल एक ही चरण में पूर्ण होती है जिसमें संक्रमण अवस्था बनने के पश्चात उत्पाद बनता है। इस क्रियाविधि में न्यूक्लियोफाइल अभिकारक के पीछे आक्रमण करता है, जिसके कारण प्राप्त यौगिक का विन्यास बदल जाता है, जिसे प्रतीप विन्यास कहते हैं। यह क्रिया धीमे पद एल्किल हैलाइड एवं न्यूक्लियोफाइल दोनों की सांद्रता में परिवर्तन होता है, अतः यह द्विअणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया कहलाता है। ठीक है, जैसे इसमें डायरेक्ट अपक्रिया, जैसे आर एक्स है, आर एक्स का बंध विदलन होता है और डायरेक्ट यहाँ पे न्यूक्लियोफिलिक अभिकर्मक आकर के स्टूडेंट इसी के साथ क्रिया करता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर second था संरचना। इसका मैं ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था जिसे आप लोग देखे होंगे संरचना बनाने के लिए। तो देख सकते हैं टू क्लोरो यानी दो नंबर पे क्लोरीन जुड़ा हुआ है, ठीक है। इसके बाद आपका थ्री मेथिल पेंटेन, तो तीन नंबर पर मेथिल जुड़ा है, पांच कार्बन का श्रृंखला है तो थ्री मेथिल पेंटेन हो गया। यहाँ पर आप देखेंगे पैरा ब्रोमो क्लोरो बेंजीन, तो पैरा के स्थान पर स्टूडेंट आपका क्या जुड़ा है, ब्रोमो, और यहाँ पर अर्थ, मेन कार्बन श्रृंखला के साथ क्लोरीन जुड़ा हुआ है तो क्लोरोबेंजीन हो गया। One chloro four ethyl hexane, one chloro यानी एक नंबर पे क्लोरीन और चार नंबर पर एथिल जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर टू ब्रोमो यानी दो नंबर पर ब्रोमीन जुड़ा हुआ, ब्यूटीन है, ठीक है। इसके बाद आपका है अगला number one four di bromo but two ene, मतलब स्टूडेंट दो नंबर पे, वन नंबर पे और फोर नंबर पे डाई ब्रोमो दो ब्रोमीन जुड़े हो तो देख सकते हैं, और टू नंबर पे इन डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, क्लोरीन यद्यपि इलेक्ट्रॉन अपचयन समूह है फिर भी यह है एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन अपक्रिया में आर्थो तथा पैरा निर्देशक क्यों है। तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर आप देख पाएंगे। देखिए जरा यहाँ पर कि क्लोरीन यद्यपि इलेक्ट्रॉन अपचयन समूह फिर भी यह एरोमेटिक इलेक्ट्रॉन रागी प्रतिस्थापन अपक्रियाओं में अर्थ तथा पैरा निर्देशन है क्योंकि क्लोरोबेंजीन में इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अपक्रिया बेंजीन नाभिक में होता है और क्लोरीन समूह में मेटा प्रभाव के कारण बेंजीन नाभिक में अर्थ एवं पैरा के स्थान पर इलेक्ट्रॉन घनत्व तो बढ़ जाता है, जिससे इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अपक्रिया अर्थ एवं पैरा स्थान पर होता है। तो ये सिंपल है स्टूडेंट, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप और पूरा उत्तर लिख सकते हो, ठीक है। फिर देखिए चौथा क्वेश्चन मैंने बोला था ना, एक ही दो प्रकार क्वेश्चन दिया, एक अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन और द्वि अणुक नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अपक्रिया। तो सेम है, इसमें यदि एक क्वेश्चन आप तैयार कर लिए तो आसानी से तैयार कर लेंगे। अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, आप कहोगे तो इसको मैं पूरा विधिवत समझा भी सकता हूँ, एक अलग से वीडियो ला दूंगा, हेलोजनीकरण, नाइट्रीकरण, सल्फोनीकरण या फ्रेडल क्राफ्ट अपक्रिया। तो पहला आपका हो गया हेलोजनीकरण, ठीक है, स्क्रीनशॉट आप ले लें, ये हेलोजनीकरण का है। इसके बाद दूसरा रिएक्शन है आपके पास स्टूडेंट, दूसरा रिएक्शन किसका है तो नाइट्रीकरण, ठीक है। नाइट्रीकरण के बाद स्क्रीनशॉट लेना है सल्फोनीकरण, और सल्फोनीकरण के बाद आपका फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, ठीक है। यहाँ पर आप देखें फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, फिर एस्टलीकरण भी यहाँ पे। तो इस प्रकार से स्टूडेंट आपका हो गया कंप्लीट। और आशा और उम्मीद करता हूँ भले छोटा सा वीडियो है लेकिन आप लोग आज इसे तैयार कर लेंगे। तैयार करने के साथ साथ पूरा कंप्लीटली यदि आप चाहेंगे तो अगला चैप्टर भी जल्द से जल्द आपके पास आ जाएगा, ठीक है। तो इसके पहले भी जो वीडियो मैंने बनाया है उसे आप लोग देख लेना, स्क्रीनशॉट कर लिया करो, पूरा विधिवत लिख लिया करो, तैयार कर लो। लेकिन मैं अभी भी आपको कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि यहीं से पेपर आएगा, लगभग आपके साठ परसेंट तक मान लीजिए आपके क्वेश्चन पेपर यहाँ से बन सकते हैं। तो आशा उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद है, पसंद है तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।